नमस्कार, आप देख रहे हैं news nation और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। भारतीय टीम बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज हार चुकी है। जी हां, दो शून्य से बांग्लादेश अब इस सीरीज में आगे हो गई है और भारतीय टीम अब सिर्फ व्हाइट वॉश बचाने के लिए तीसरा वनडे मुकाबला खेलेगी। पहले मुकाबले में भारत को एक विकेट से हार का सामना करना पड़ा, जबकि दूसरा वनडे मुकाबला पांच रन से भारत हार गया। उसके बाद अब एक बड़ी अपडेट ये आ रही है कि तीन बड़े खिलाड़ी अब इस सीरीज से बाहर हो गए हैं। जी हां, सबसे पहला नाम इसमें है rohit sharma. दूसरे वनडे में दूसरे ही ओवर में rohit sharma स्लिप में कैच पकड़ते समय चोटिल हो गए थे। उनके बाएं हाथ के अंगूठे में गेंद लगी थी, जिसके बाद उससे खून निकलने लग गया था और उन्हें स्कैन्स के लिए अस्पताल ले जाया गया। हालांकि बाद में आठवें नंबर पर rohit sharma बल्लेबाजी करने जरूर आए थे, लेकिन फिर भी वो टीम इंडिया को जीत नहीं दिला पाए। अच्छी पारी के बावजूद rohit sharma इस मैच में टीम इंडिया को जीत नहीं दिला पाए। और अब उसके बाद ये खबर आ रही है कि rohit sharma वापस मुंबई लौट रहे हैं, क्योंकि वहां पर वो मेडिकल चेकअप करवाएंगे और तीसरे वनडे से rohit sharma बाहर हो गए हैं। टेस्ट मैच वो खेलेंगे या नहीं खेलेंगे वो उनकी मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगा। कोच राहुल द्रविड़ के बयान ने साफ कर दिया है कि rohit sharma तीसरा वनडे कम से कम अब नहीं खेल रहे हैं। सबसे पहले आपको कोच राहुल द्रविड़ का वो बयान दिखाते हैं कि उन्होंने आखिर क्या कहा। मैच के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान राहुल द्रविड़ ने कहा कि निश्चित तौर पर कुलदीप, दीपक और रोहित अगले मैच में नहीं खेल पाएंगे। कुलदीप और दीपक सीरीज से बाहर हो गए हैं। रोहित भी अगला मैच नहीं खेल पाएंगे। वो वापस मुंबई जाएंगे, जहां एक्सपर्ट उनकी जांच करेंगे। इसके बाद ही पता चलेगा कि वो टेस्ट सीरीज के लिए उपलब्ध रह पाएंगे या नहीं, मगर ये पक्का है कि तीनों सीरीज का आखिरी वनडे मैच नहीं खेलेंगे। तो मैच के बाद कोच राहुल द्रविड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह बताया कि rohit sharma बाहर हो गए हैं। इसके अलावा deepak chahar भी हैमस्ट्रिंग से जूझ रहे हैं, जिसकी वजह से वो तीसरा वनडे मुकाबला नहीं खेलेंगे। इसके अलावा kuldeep sen की भी बैक में इंजरी है, जिसकी वजह से kuldeep sen भी बाहर हो गए। आपको बता दें कि वनडे सीरीज शुरू होने से पहले ही ऋषभ पंत जो है वो सीरीज से बाहर हो गए थे और अब तीन और ऐसे नाम हैं जो सीरीज से बाहर हो गए हैं। यानी कि टीम इंडिया जो पहले ही संकट में थी अब और ज्यादा संकट में आ गई है। क्या तीसरा मुकाबला टीम इंडिया यहां से जीत सकती है? क्या सीरीज व्हाइट होने व्हाइट वॉश होने से यहां पर बच सकती है? आपका क्या मानना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके अलावा rohit sharma की उस पारी के बारे में आप क्या कहेंगे जो उन्होंने इंजरी के दौरान भी खेली, उस पारी के बारे में आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। इसके अलावा अगर अभी तक आपने news nation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए news nation.